हेलो फ्रेंड्स, मैं advocate vinodsharma अपने चैनल kanoonauraamadmi में आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपने अक्सर नोटिस किया होगा कि जब कोई रैंडम checking होती है trafficpolice के द्वारा, तो कई बार जो trafficpolice कर्मचारी होते हैं वो किसी गाड़ी की चाबी निकाल लेते हैं या बोनट पर जंप लगा देते हैं या वो जो है हैंडल को पकड़ के खड़े हो जाते हैं। तो दोस्तों, क्या पुलिस कर्मियों को इस तरह का कोई कानूनी अधिकार है? क्या मोटर व्हीकल्स एक्ट या किसी भी अन्य कानून में ऐसा लिखा है या पुलिस की जो एडवाइजरी है उसमें कहीं ऐसा लिखा हुआ है कि कोई भी पुलिस कर्म कर्मचारी ज़बरदस्ती checking के दौरान आपकी गाड़ी की चाबी निकाल ले या कोई दूसरा कोअर्शन मेथड आपके खिलाफ अपनाए, क्या उनको ये राइट है? तो दोस्तों, इस संबंध में अलग-अलग क्षेत्रों से लोगों ने आरटीआई लगाई कि जानने के लिए कि क्या वाकई में ऐसा पुलिस कर सकती है, उनके पास कोई कानूनी अधिकार है किसी की गाड़ी की, वाहन की, बाइक की चाबी निकालकर जेब में डाल लेना या बोनट पे बैठ जाना या बोनट को ब्लॉक कर लेना, या जो है गाड़ी के हैंडल को जो है कंट्रोल में ले लेना, तो इस तरह के क्या उनको कोई अधिकार है या वो अपनी मर्जी से करते हैं? तो दोस्तों, जैसे जो आरटीआईज लगाई गई हैं देश भर से काफ़ी पीड़ित लोगों ने आरटीआईज लगाई कि पता चलना चाहिए कि क्या पुलिस कर्मचारियों को गाड़ी की चाबी निकालने का अधिकार है या नहीं है। तो दोस्तों, जब पुलिस की तरफ से जो रिप्लाई आए हैं तो उनमें साफ तौर पे कहा गया है कि जो भी पुलिस हेडक्वार्टर्स की तरफ से या पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से जो भी ऑर्डर पास किए गए हैं इस संबंध में ट्रैफिक मूवमेंट को लेके, यातायात के नियमों के संबंध में, तो किसी भी तरह से ऐसा को, कोई ऑर्डर नहीं है कि कोई पुलिस अधिकारी को, कोई किसी पुलिस कर्मचारी को या होमगार्ड के जवान को ये अधिकार है कि वो किसी आ, आ, गाड़ी वाले की चाबी निकाल ले या बीच रास्ते में रोक कर उसका जो है हैंडल कंट्रोल कर ले, ये इंश्योर करने के लिए कि कहीं वो आ, जो है चालान से भाग ना जाए। तो दोस्तों, अगर कोई भी व्यक्ति, चाहे वो किसी रैंक का पुलिस अधिकारी हो, चाहे वो बड़े से बड़ा अधिकारी हो या छोटे से छोटा अधिकारी हो या कोई होम गार्ड का जवान हो, तो किसी को भी ये अधिकार नहीं है कि वो आपकी गाड़ी की चाबी निकाले या आपकी मूवमेंट को ब्लॉक करे या किसी तरह का जो इलीगल जो एक्ट है वो आप पर करे। तो इसके लिए दोस्तों आप उनको बता सकते हैं कि कानून में, यानी कि मोटर व्हीकल्स एक्ट, सीआरपीसी या किसी भी अन्य प्रोसीजरल कोड में या एक्ट में इस तरह की कोई भी बात नहीं है कि पुलिस कर्मचारी को गाड़ी की चाबी निकालने का अधिकार है, तो आप इसका जो है डटकर विरोध कर सकते हैं, उनसे आर्ग्यूमेंट कर सकते हैं, उनको समझा सकते हैं, उनको बता सकते हैं कि ऐसा कोई प्रावधान नहीं है और ये आप इलीगल कर रहे हैं, तो हो सकता है वो आपकी बात समझ जाए। तो अगर दोस्तों वो फिर भी आपकी बात नहीं समझते हैं और अपना जो उनका इलीगल एक्ट है वो करते हैं, तो आप उस कर्मचारी की, उस जवान की, उस संबंधित पुलिस अधिकारी की कंप्लेंट सीनियर अधिकारी को कर सकते हैं, क्योंकि कहीं भी जो है ये नहीं लिखा गया है कि पुलिस कर्मचारियों को रैंडम checking के दौरान या कोई स्पेसिफिक checking भी हो रही है तब भी जो है उनको ये अधिकार नहीं है कि वो आपकी गाड़ी की चाबी निकालें, आपके मूवमेंट को ब्लॉक करें या आपके गाड़ी के बोनट के आगे खड़े हो जाएं या एकदम से जो है चलती गाड़ी के आगे आ जाएं ताकि जो ड्राइवर है वो गाड़ी को रोक ले या आपके हैंडल को पकड़ के खड़े हो जाएं। तो इस तरह की जितनी भी गतिविधियां पुलिस की तरफ से अगर की जाती हैं वो सभी गैर कानूनी हैं। आप उनका विरोध कर सकते हैं और आप प्रॉपर तरीके से कानून के दायरे में रह के आप जितने भी फोरम्स हैं आप उन पे कंप्लेंट कर सकते हैं, सीनियर्स को कंप्लेंट कर सकते हैं और आप उनको बता सकते हैं कि ऐसा कहीं कोई प्रावधान नहीं है। और क्योंकि जो है इस तरह का जो एक्ट होता है पुलिस का, उससे कोई पर्पस सॉल्व नहीं होता। अगर कोई गाड़ी रुकती है मान लीजिए और रैंडम checking है, रूटीन checking है या कोई स्पेसिफिक checking भी चल रही है, कोई नाका लगा हुआ है, तब भी जो है गाड़ी का नंबर आ जाता है, गाड़ी का जो है पूरे डिटेल्स आ जाते हैं। तो ऐसे में गाड़ी का की चाबी निकालने से कोई मकसद हल नहीं होता, क्योंकि जैसे ही आप इंटरनेट पे नंबर डालेंगे, ऐप पे आप गाड़ी का नंबर डालेंगे, वहाँ पर पूरी डिटेल निकल जाती है कि गाड़ी कहाँ की है, किसके नाम रजिस्टर्ड है, एड्रेस क्या है। तो ऐसे में अगर जो है ये इस तरह की इलीगल एक्टिविटीज़ पुलिस के द्वारा की जाती हैं, उससे कोई मकसद हल नहीं होता, क्योंकि जो चालान है, चाहे किसी भी तरह का चालान है, चाहे कोई बड़ा चालान है, छोटा चालान है, सभी तरह के चालान आप गाड़ी का एड्रेस निकाल के, गाड़ी के मालिक मालिक का पता निकाल कर घर पर भी भेज सकते हैं और आप जो है एक प्रॉपर तरीके से पुलिस उसकी वसूली चालान की कर सकती है और चालान कोर्ट में भी जमा किया जा सकता है अगर चालान घर पर आता है। तो इस तरह की दोस्तों किसी भी तरह की गतिविधि अगर होती है पुलिस की तरफ से कि कोई गाड़ी की चाबी निकाल लेता है, वो देता नहीं काफ़ी टाइम तक, और उसके बाद जो है वो आगे खड़ा हो जाता है गाड़ी के, गाड़ी को चलने नहीं देता या हैंडल को अपने कंट्रोल में ले लेता है ताकि जो है आप आगे ना बढ़ें। तो इस तरह की आप गतिविधियों का पूरी तरह से आप विरोध कर सकते हैं, आप अपनी कंप्लेंट दर्ज कर सकते हैं ताकि जो है पुलिस कर्मचारी आगे से इस तरह की एक्टिविटीज़ ना करे। तो दोस्तों, जो ट्रैफिक के नियम होते हैं वो मोटर व्हीकल्स एक्ट में पूरी तरह से डिफाइन किए गए हैं और दूसरे जो पुलिस के जो यातायात के नियम हैं, trafficrules हैं, उनमें भी ये सब चीज़ें लिखी होती हैं कि आपको कब रुकना है checking के लिए, आपको जो है क्या-क्या चीज़ें ओबे ओबे करनी है या किस तरह से आप पुलिस कर्मचारी हैं उनसे आप डील करोगे और कितना आप चालान भरना है। चल क्योंकि चालान अगर एक बार हो जाता है वो मैंडेटरी है, वो आपको भरना ही है। तो जो इस तरह के मेथड्स हैं पुलिस के द्वारा वो पूरी तरह से इलीगल माने जाते हैं, क्योंकि पुलिस की एडवाइजरी में, पुलिस के trafficrules में कहीं भी इन चीज़ों का प्रावधान नहीं है। तो अगर ये कुछ हो रहा है तो ये सब इलीगल है और आप इसका डटकर विरोध करें और इसके खिलाफ आप लड़ सकते हैं। आप अप्रोप्रिएट फॉर्म में अपनी कंप्लेंट भी जमा करवा सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैंने बताया, क्योंकि अक्सर लोगों की कंप्लेंट आती है कि पुलिस कर्मचारी ज़बरदस्ती जो है उनकी मूवमेंट को ब्लॉक करते हैं, उनकी गाड़ी की चाबी निकाल लेते हैं, टू व्हीलर्स को जो है उसकी चाबी निकाल लेते हैं। तो आज की वीडियो में मैंने बताया कि अगर आपके साथ भी इस तरह की कोई घटना मान लो घटी है या आपको आशंका है कि ये कभी भी हो सकता है, कभी भी ये घटना घट सकती है, तो आप जो है ये वीडियो को जो है पूरा ध्यान से देखें ताकि जो आपको पूरी बात समझ आए कि क्या इस तरह का कोई भी प्रावधान किसी भी एक्ट में या किसी भी कानून में नहीं है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक धन्यवाद।